नीलोखेड़ी विधानसभा का गांव जाम्बा गांव जाम्बा में पिछले पाँच सालों में करोड़ों रुपए के विकास कार्य हुए। जाम्बा गांव के पूर्व सरपंच चौधरी करम सिंह की युवा सोच, प्रशासन के साथ तालमेल और सरकार द्वारा दी गई करोड़ों रुपए की अनुदान राशि की बदौलत आज गांव जाम्बा में विकास सर चढ़कर बोल रहा है। गांव जाम्बा में पेयजल की समस्या, टूटी सड़कें, अधूरे भवन, स्ट्रीट लाइट के बिना अंधेरी सड़कें और ऐसा बहुत कुछ था जो चौधरी करम सिंह को सरपंच बनने के बाद विरासत में मिला। लेकिन प्रशासन के साथ तालमेल और सरकार की विकास नीति के चलते आज गांव जाम्बा एक शहर की तरह विकसित गांव बन चुका है। गांव जाम्बा के पूर्व सरपंच चौधरी करम सिंह से जानते हैं कि आखिर कैसे संभव हुआ उनका गांव के विकास का सपना।
सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करता हूँ बी पॉजिटिव का, जो गांव-गांव जाकर जो विकास कार्यों की खबर लगा रहे हैं और आम आदमी तक पहुंचा रहे हैं। तो जो पाँच साल का जो कार्यकाल रहा अपना, बहुत बढ़िया रहा। उसमें समस्त गाँववासियों का हमें भरपूर सहयोग मिला और साथ में सरकार से भी सहायता मिली विकास के लिए। उसमें जो मेन सबसे पहला हमारा टारगेट था, एक समस्या थी जो खिलाड़ियों के लिए गाँव में, जो हमारे बच्चे गाँव के काफ़ी दिनों से इसमें दिलचस्पी ले रहे थे खिलाड़ी, लेकिन स्टेडियम का नहीं बन पा रहा था। तो सरकार ने आते ही सबसे पहले हमारा गाँव में खेल स्टेडियम बनाने का जो कार्य किया, वो एक सराहनीय कार्य है। उसके लिए मैं बधाई देता हूँ और धन्यवाद करता हूँ भारतीय जनता पार्टी सरकार का और हलका के जो पूर्व विधायक भगवान दास कबीरपंथी जी का, जिन्होंने हमारी एक इशारे में ही पहले दिन इसको पास करवा के एक करोड़ इकतीस लाख से जो हमारा स्टेडियम है वो बिल्कुल तैयार हो गया और जो हमारे बच्चे हैं आज उसमें खेल रहे हैं।
इसके अलावा और क्या कार्य थे जो इम्पोर्टेंट काम हुए गाँव में?
इसके अलावा जैसे सामूहिक काम जो कम्युनिटी सेंटर यानी कि पैलेस का था, वो ज़रूरत थी पूरे गांव को, छत्तीस बरादरी को ब्याह शादियों के लिए जो बाहर जाना पड़ता था, पैलेस बुक करना पड़ता था, लाखों रुपये खर्च करने पड़ते थे। अब वो गांव में एक ऐसा तैयार हो गया जिसमें छत्तीस बरादरी के व्यक्ति अपने सुख दुख के शादियाँ, सांझे काम कुछ भी उसमें कर सकते हैं और वो सरकार के सहयोग से, ग्राम पंचायत के सहयोग से एक अच्छा और बहुत बढ़िया कम्युनिटी सेंटर तैयार हो चुका है।
पानी, पीने के पानी की, ड्रिंकिंग वाटर की समस्या थी गाँव में, उसका कुछ हुआ?
पानी की जो समस्या थी वो कभी पीछे 25 साल पहले जो पाइपलाइन दबी थी वो काफ़ी गहरी नीचे चली गई थी, सात आठ फुट नीचे। तो उसमें जो हमारा वो मतलब बोर लगा हुआ था पानी वाला, वो भी बैठ गया था, वो भी कंडम हो चुका था। लेकिन उसमें मैंने सरकार से सहयोग ले के और सरकार ने अपने सहयोग से राशि दे के अभी एक नया ट्यूब लगा है दो साल पहले, और जो गांव की लगभग सत्तर परसेंट पाइपलाइन वो न्यू हो चुकी है, अब बढ़िया पाइपलाइन लग चुकी है। और बाकी जो पाइपलाइन है अभी उसका भी हमारा टेंडर हो चुका है, लगभग वो छब्बीस से अट्ठाईस लाख रुपए की है, वो अगले महीने में ही कार्य शुरू होने वाला है उसका भी।
तो सरपंच रहे पाँच साल आप तो सेवा करें क्या फीलिंग कैसी मिली जब जनता की सेवा की जनता के लिए काम किया अपना समय खराब किया जनता के लिए खराब किया कैसे?
मैं अपने आप को गौरवशाली, सौभाग्यशाली समझूँगा, क्योंकि संपूर्ण गांव के छत्तीस बरादरी के युवाओं ने, बुजुर्गों ने, मातृशक्ति ने मेरे ऊपर जो विश्वास करके जो मुझे अपना सेवक चुना था आज से पाँच साल पहले, तो मैं उससे बड़ा खुश हूँ, क्योंकि मैंने दिल से पूरे गाँव वासियों की जो जो समस्याएं थी उनको पूरा करने का कार्य किया।